त्योहारों के सीजन में ट्रेनों में भारी भीड़ के बीच उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की सरकार बसें यात्रियों को बड़ी राहत दे रही हैं। आमतौर पर राज्य भर में रोजाना लगभग 10 लाख यात्री बसों से यात्रा करते हैं, लेकिन दिवाली और छठ के दौरान यहां संख्या 20 से 22 लाख तक पहुंच जाती है। इस बढ़ी हुई भीड़ को देखते हुए यूपी रोडवेज ने 4000 अतिरिक्त बसों का इंतजाम किया है। ये अतिरिक्त बसें छठ महापर्व के दौरान यात्रियों को शानदार सुविधा दे रही है। इसके अलावा प्रयागराज में होने वाले आगामी महाकुंभ मेला के लिए बसों की संख्या बढ़ाई जाएगी। यह जानकारी यूपी रोडवेज के जनरल मैनेजर मासूम अली सरवर ने HornbillTV को दी है।
माननीय मुख्यमंत्री जी के स्पष्ट निर्देश थे कि जो त्योहारों का सीजन है उसमें प्रदेश की जनता को आवागमन में किसी प्रकार की कोई परेशानी न हो, इसके लिए परिवहन निगम हमेशा की तरह इस बार भी कमर कस कर करके पूरी तरीके से तैयार था। हमारी सारी बसें रोड पे थीं, हमारे चालक परिचालक सही तरीके से सेवा दें और किसी तरीके से प्रदेश की जनता को किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो आवागमन में, इसके लिए हम लोगों ने इंसेंटिव स्कीम भी चलाई थी। वो इंसेंटिव स्कीम अभी भी चल रही है। ये उनके जो मानदेय जो नियमित रूप से मिलता है उसके अतिरिक्त धनराशि दी जाती है चालक और परिचालक को, क्योंकि वो अपने परिवार से दूर रह कर करके जनता की सेवा करते हैं। तो वो इंसेंटिव स्कीम हमारी छठ तक आगे चाल, चालू रहेगी। इस वर्ष ये स्कीम जो इंसेंटिव स्कीम थी ये तेरह दिनों की है, तो दीपावली से लेकर करके आगे छठ तक ये लगातार चलता रहेगा। हम लोगों ने चार हज़ार बसें जो थीं, जो ये केन प्रकारेण इधर उधर कहीं रहती हैं, कभी किसी और कारण से खड़ी रहती है, इन सारी बसों को हम लोगों ने ऑन रोड किया है और ये सारी बसें अभी लगातार चल रही हैं और ये पूरे इंसेंटिव स्कीम में चलती रहेंगी, जिससे कि हमारे प्रदेश की जनता को इन त्योहारी सीजन में किसी प्रकार की कोई परेशानी का सामना न करना पड़े।
यानी चार हजार अतिरिक्त बसें, स्पेशल बसें चल रही हैं जो अभी छठ तक चलती रहेंगी।
ये चलती रहेंगी। इसमें मतलब इससे क्या होता है कि मैं आपको बता दूं कि जो हमारी नॉर्मल यात्री होते हैं वो पंद्रह लाख होते हैं। अभी जो त्यौहार सीजन है उसमें बीस-बीस लाख तक यात्रियों ने सफ़र किया है ए, हमारी बसों में। तो निश्चित तौर पे ये परिवहन निगम की जो तैयारियां थीं उसके कारण से ही हम लोगों ने सफलतापूर्वक इस संचालन को बगैर किसी दिक्कत के पूरा किया है।
सर, आपका विभाग वाकई में क्या मानेंगे इसे, क्या कहेंगे?
मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का और माननीय परिवहन मंत्री जी का धन्यवाद देता हूं कि लगातार उनका स्नेह प्राप्त होता है परिवहन निगम को। परिवहन निगम को बजटीय सहायता भी बहुत अच्छी मिली है। अब हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज आने वाला महाकुंभ है, जो कि एक बहुत बड़ा आध्यात्मिक एवं धार्मिक एक उत्सव और आयोजन है। इसको सफलतापूर्वक पूरा कराना परिवहन निगम की सबसे बड़ी चुनौती और जिम्मेदारी है और इसके लिए लगातार हम लोग काम कर रहे हैं। मैं पुनः धन्यवाद देता हूं माननीय मुख्यमंत्री जी का और माननीय परिवहन मंत्री जी का, जिनका स्नेह प्राप्त होता रहा है तो फिर हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम लोग और मेहनत से काम करें और इसमें परिवहन निगम का प्रत्येक कर्मचारी इस उनकी आशाओं पे, उनकी आकांक्षाओं पे पूरा उतरने का पूरा प्रयास करता है।